ओम नमो भगवते वासुदेवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Laddu Gopal के भक्त में। आज हम जानेंगे कि माघ पूर्णिमा कब है, पूर्णिमा का महत्व क्या है, इसके साथ ही इस दिन सूर्योदय चंद्रोदय का क्या समय रहेगा, शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, किन मंत्रों का उच्चारण करने से माघ पूर्णिमा पर मोक्ष की प्राप्ति होती है। चलिए जानते हैं। माघ का संपूर्ण मास ही भगवान विष्णु के मधुसूदन स्वरूप को समर्पित है और माघ की पूर्णिमा तिथि भगवान विष्णु के सत्यनारायण स्वरूप को। माघ मास में पवित्र नदियों में स्नान आदि का विशेष महत्व बताया गया है, किंतु यदि आप पूरे मास पवित्र नदियों में जाकर स्नान ना कर पाएँ तो ऐसे में पूर्णिमा तिथि पर अवश्य से करें, क्योंकि कहा जाता है कि माघ पूर्णिमा में भगवान विष्णु स्वयं गंगा में आकर निवास करते हैं। ऐसे में गंगा नदी में जाकर स्नान करने का विशेष महत्व है, किंतु यदि नदी में जाकर स्नान करना संभव ना हो पा रहा हो तो ऐसे में घर पर ही गंगा जल मिश्रित जल से स्नान करें। इस दिन दान का भी विशेष महत्व है। कहा जाता है इस दिन अन्न, वस्त्र, धृत, तिल आदि का दान विशेष रूप से महत्वपूर्ण बताया गया है। चलिए जानते हैं कि इस दिन पूजा किस प्रकार से की जाती है। तो इस दिन भगवान विष्णु के सत्यनारायण स्वरूप की पूजा की जाती है और सत्यनारायण भगवान की पूजा करने के लिए आप एक चौकी बिछाएं, कलश की स्थापना करें, भगवान विष्णु की प्रतिमा या फोटो लगाएं, गणपति भगवान को विराजित करें और इसके बाद जो है मेवे मिश्रित चरणामृत से उनको भोग लगाएं, आटे का चूरमा बनाएं, फलों में विशेष रूप से आप केले का भोग लगाएं। भोग की सभी वस्तुओं में तुलसी का पत्ता अवश्य रूप से अर्पित करें। इसके बाद आप केले के पत्ते, आम के पत्ते, एक देसी घी का दीपक, कपूर की आरती, भगवान विष्णु के सत्यनारायण स्वरूप की जो व्रत कथा है वो पढ़ें, आरती गाएं और क्षमा याचना करें। शाम के समय आप जो है तुलसी के समक्ष भी एक घी का दीपक जलाएं, चंद्रमा को जो है अर्घ दें। तो इस प्रकार से जो है आप सत्यनारायण भगवान की पूजा करें। चलिए जानते हैं कि माघ पूर्णिमा पर किन मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। यहाँ मैं तीन मंत्र बता रही हूँ, आप इनमें से किसी भी एक मंत्र का चुनाव करके उस मंत्र का जाप कर सकते हैं। पहला मंत्र है ओम नमो भगवते नंदपुत्राय। दूसरा मंत्र है ओम नमो भगवते गोविंदाय। तीसरा मंत्र है ओम कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। इनमें से किसी भी एक मंत्र का आप चुनाव करके उसका जाप कर सकते हैं। जाप आप संध्या के समय भी कर सकते हैं और सूर्य काल में भी कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि माघ पूर्णिमा कब है। तो माघ पूर्णिमा का आरंभ हो रहा है 15 फरवरी की रात्रि नौ बजकर इक्यालीस मिनट से 16 फरवरी की रात्रि दस बजकर छब्बीस मिनट पर। उदय काल के समय अनुसार माघ पूर्णिमा 16 फरवरी 2022 बुधवार को पड़ेगी। इस दिन सूर्योदय का समय रहेगा सात बजकर दो मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा छः बजकर उन्नीस मिनट शाम को और चंद्र उदय का समय रहेगा छः बजकर आठ मिनट पर। इस जानकारी को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ बांटेगा। तो अभी के लिए बोलो सत्यनारायण भगवान की जय, माता लक्ष्मी की जय।